हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID, focus on high, Sony Entertainment Television Bar करें जाइकन जाएं झाल, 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 झाल. कि अटादी जा कि अट थे लूमे civर औप यह यूमे धे, हो कर दीजमे बॉर्ण niezच चाह। डिया, पोड़ क甚麼 मे syllable एलो... है एलो, हैllie खेया, पुल्मीफतvatको. टेया, கा्रதिक amen rook हुषे हैं है एालो, בכ stallione. इझ cognitive? अदर, கार्तिक, बेतrada क्यायों? डिया, डिया, मेरी बात सुनू. हेलो, डिया. क्या हुआ? तुम इत्ते घबरायवेक्तियों लग रहे हैं, सब ठीक है ना? वहाँ डामरपूर फॉरसिजम में, सब ठीक है ना? डिया, मेरी बात सुनू. मुझे तुम्हें कुछ बता है ना? क्या हुआ, कार्टेक, बोलो. है, हलो. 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 हलो, कार्टेक, नेरी अवास आदिया है तुम्हे? नेरी अवास पुनाएधे ते तुम्हें, हलो. हलो. सर, सब ठीक है? पता नहीं. मेरी दोस्कार्टेक का फोन था. डामतपूर फॉरेस्स रिजव में वो ओफिसर हैं. कापी धबरायों लग रहा था. ठीक से सुनाई भी ने देरा, शायद मेटवक का इश्य हुए है. समीड हर सन्ट मेरा इस हुए है. पिर ने, ने, क्षी ने, क्षी ने.... कला यह थो! ने, ने! क्षी ने!! ने, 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 मिश्चिछ अच्छ भूआ गाता है, कि मुझे सलगता है कि कार्तिक जरू कुछ हुआ है, एक बार उससे फोन दे पात करनों, तो पंग चानत हो जाएगा यह भी तो हो सकता है ना कि दामरपूर फोरेस्ट में अच्छा ना है उसकी वज़े से कार्तिक बात कर था तो तो तुम्हे लगा वो घबराया हुआ है सर यह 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 तामरपूर फोरेस्ट के एमर्जेसी लांगान नंबर्स चाहिए इंबे से कुछ लग जा है अ आग कराओं हए रशना अगाँ कार्तिक प्लुद क कि लिए इंए इसलिए सब भुछ हम ने अरेंच किया और क्या नच्य अधितार क्या है अधिंटिक कार्त इम्जेसर से कुमयर यह आपको मेरी आवास घृँ है ना हलो हाँ मैं उन्हीक अंतिम संस्कार के बारे में बात कर रहा हूं सर आज ही सुभे एक आदम खुर्चीते के अटैक में उनकी मौत हुई है हेलो हेलो आप सुन रहे हैं हेलो सर द्या किसके अंतिम संस्कार की बात कर रहा हूं कार्थिक के सर कार्थिक अभी डावन पुर जाना हो गया, ठीक है, मंकच, तुम जाओ दाया के साथ दाया सर, यह कार्थे क्या आपका बहुत पुराना दोस्ता हाँ, मैं चादे साहल का दा जब मैं उसे मिला था, हम लोग एकी स्कूल में पढ़ते थे और उस वक्त वो मेरा सबसे करीबी दोस्ता, बहुत ही साफ दिल का लडगा जानवर उसे प्यार करने वाला, जानवरों की परवा करने वाला, उनकी रक्षा करने वाला हमेशा नेचर और जानवरों की भलाई की बात किया करता था, एक बहुत ही नेक दिल इंसान कार्थिक, बोलते हैं, ये उवरों खाना आरे? सब बताता हूँ, देया. तू चाल. कार्थिक, तुम्हें क्यांटीन से बिस्कीट और खाना, इसके लिए चुर्ण रहा है था? हाँ, हमारे पास तो खाना है, और राथ को खाना भी मिल जाएगा. कि इनके पास तो नहीं कैंटीन है, नहीं कोई कुक, ये तो बे साहरे और बेजुबान है. मुझे यकिन ही नहीं होता कि जानवरों से इतना प्यार करने वाला इंसान जानवरों के हाथों मारा गया. अईसर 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 अईस सर, सर अप्टिसर कार्टिक की मुद हाथ से गया वक्त ही हो गई थी और इस बात का आपकी तरह हमें भी बहुत दुख है सर हमें अच्छा लगा आप यहां है कार्टिक के पास वैसे भी कोई फैमिली नहीं थी जो उनके अंतिम संसार में शामिल हो पाते यह पूरी तरह चीते का किया हुआ है यह मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं और आप भी समझ सकते हैं क्योंकि आखिर आप भी सीएडी ओफिसर है मैं यह एक सीएडी ओफिसर के हैसियते नहीं कार्टिक का दोसमन के आया हूं मैं ऐसा लगता है जैसे हमारे दामरपूर वारेस्ट में हाथ्सों के लेहर सी चल पड़ी है अभी दो हमते पहले हमारे एक और आफिसर भूशन भी एक हाथ्से का शिकार हो गया है कि आए दिन यह चीता यहां पर इंसानों पर अटाक करते हैं सर आए दिन तो नहीं लेकिन उस आदम कोड़ चीते का खौफ जरूर फैल चुका है लेकिन सर मुझे नहीं लगता कि बुशन के मौद इस आदम कोड़ चीते की वज़े से उलिए मतलब मतलब यह सर कि बुशन के बुड़ी में एक अजीब तरह का इंफेक्शन फैल चुका था जिससे उसे बहुत दर्द हुआ और वो दर्द को बरदाष्ट नहीं कर पाया जिसके कारण उसकी मौद हो गई लेकिन सर अभी तक हमें इंफेक्शन और मौद के असली वज़ा पता नहीं चल पाई क्या मैं बुशन के बुड़ी देख सकता हूँ? शेवर सर, आईए सर यह है फॉरस्ट ऑफिसर बुशन के बुड़ी बुशन के बुड़ी पर कोई दवा काम नहीं कर रहे थी हमने बहुत कोशिश की बचाने की बिहुशी के हालत में पता नहीं अजीबों गरीब बाते बोले जा रहे थे हाँ थी आया, शीता भी आया मेरे को मार डालेंगे सर, बहुत दर्द हो रहा है क्या हो रहा है मुझे पता नहीं ऐसा लग रहा था कि ऑफिसर भुशन किसी जहरीले और या भेंकर एनरजी चीजों के कॉंटेक्ट में आ गया था जिसका असर सीधा इनके दिमाद पर हुआ कुछ दिर पहले बेचनी और दर्द से इनकी मौत हो गई मेरे दोस्कार्थिक की मौत हुई है चीता के हमले से और इस भुशन की मौत और भी पत्तर तरीके से इसका मतलब है जंगल में को ऐसी जहरीली चीज है जिसके उसे इसकी मौत हुई और आप लोग फॉरिस्ट ऑफिसर होने के बाउजित आप लोगो पता नहीं चला कि जहरीली चीज क्या है यह सब पिछले दो हटों के बीच में हुआ है और इससे पहले ऐसे कुछ हुआ नहीं है तो लगता है कि अन दोनों मौतों में कोई न कोई कनेक्शन है हम लोगो जगा देखना चाहते हैं जहां पर कार्टे के लाश मिली ती आप लोगो हम लोग मानते हैं कि उसकी मौत चीता के हमले से हुई है हम लोगो ऐसे एक बार वो जगा देखना चाहते है को प्राबलम है? नो सर बस जगे थोड़ी खतरना गे इस लिए चलिए, सार हाई है सर झाल झाल जाजबर अपने शिकार को पकड़ नहीं पाता है, तो उसी जगह उसका इंतिजार करता है, या फिर चला जाता है, नगर दरवाजा तोड़के यह बहुत अजीव है, सर. कि यह दरवाजा चीता ने तोड़ है, हाँ सर, ऑसी बले, अगर एक शेर चीता जिसा ताकत वर जानवर भूका हो, तो आसानी के साथ दरवाजा तोड़कर अपने शिकार पर अटक कर सकता है, और एक चीता नहीं इसा किया है, उसने कार्थी को मारा और उसके बाद गसीड कर से बाहर ले गया, जहां पर हमें उसकी बॉड़ी मिली, सर, अच्छली ऐसे हाथ से पहले भी रिपोर्ट किये गया है, कि जानवर दरवाजा या खिड़की तोड सकते हैं, अगर वो भूके हो या काफे गुस्स में हो तो, सर, क्या आपको अभी भी कोई शक है, नहीं, कोई शक नहीं है, अच्छा ये बताइए के कार्थिक के बॉड़ी का पोस्मार्टम तो किया गया ना, और भुषन का ब्लड अनलेसिस भी, हाँ, लेकिन क्यों, वो इसलिए के हमें ये रिपोर्ट्स हमारे रिकॉर्ड्स के लि और दांतों के निशान मिले, मैने अपनी रिपोर्ट्स तयार रखी है, ओ, गुड़, पाकेच, सर, डॉक्टर अवे से तुम ये रिपोर्ट्स और बाकी के सैंपल्स लेकि मुंबे चले जाओ, और तुम को पता है नोसका क्या करना है, मैं यहीं परोप्टा हूँ, ओ, मैं कि अपनी रखुम को परोण कि अवे कि झघँऑ मैं अरुम यहीं परोण वे यझार लाओ यही यही करोण यही ए क्या हो गया भाई जा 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 बौट जल्दी तुझे अरे क्यों होन माला है थेरा नियू में जा पागल है क्या पागल है क्या अरे अरे अरुप पागल झाओ! कि अबता है। यहां बस, उसकता है कि कार्थिक की मौत चीते के अटेक की वज़े सुगी हो, लेकिन आफिसर भुषन की मौत के बारे में जानकर हैरानी होती है तो आपको पता चल गया कि वो एलेट्जिक रियक्शन कैसे और किस चीज से हुआ है, हाँ यह देखो बस, इसकी वज़े से हुई, इस पौदे से हाँ, इस पौदे को डेंडरोस्नाइड मॉराइडिस कहते हैं, इसे डिंपी डिंपी ट्री भी का जाता है, यह बहुत जहरीला पौदा होता है बस, इसके फिजिकल कॉंटेक्ट में आते ही किसी की भी हालत मौत से ज्या तो बस, इसमें कोई आश्चर है नहीं कि ए ओफिसर घुषन की ऐसी हालत होई, उसके जगे कोई भी होता, कोई भी उसकी यह हालत होते हैं, पर यह भी तो हो सब्ता कि एक हाद्सा हो, यार ऐसे पौदे तो जंगलों में मिलते ही हैं, बिल्कुल नहीं सर, यह हाद्सा नहीं यह जरूर एक साजश है, क्योंकि यह डिम्पी डिम्पी पौधा यह तो इंडिया में उखता ही नहीं है, यह सिर्फ इंदोनेश्य और साथी स्टेशन कंट्रीज के जंगलों में ही पाया जाता है, इसका मतलब किसी ने जानमूझ कर किसी खास मकसद के लिए यह डिम्पी का सही कारण पता लगा सके, अभी जित, एक काम करो, तुम और पंकश, पौरन दया के पास चले जाओ, क्योंकि हो नहो कोई नहों कोई बहुत बड़ा राज चुपा है इस डामरपूर के जंगल में, इसका मतलब है सर, भूशन की मौत एक साजिश है, और अगर ऐसा है तो ह हो सकता है कि मेरे दोस कार्तिक को भी किसने जान बुच कर मा रहा हूं सर, सर, सर आप मेरी फिकर मत कीजिए, मैं ठीक हूँ, अपना ख्याला हूंगा, मैं आपको बाद में फोन करता हूं सर, ओके, मेरा शक यकीन में बदल रहा है, इस जंगल में कोई आदम खोर तो है, तो अबर वो चीता नहीं है तो फिर कौन है, अले सुनिया, यह ओफिसर भुशन, उनका कमरा कौन सा है, वो सामने वाला सर, यह जी, थैंक्यू सर, सबसे पहले जहर का आसर भुशन के पैरों पर हुआ, फिर वो जहर पूरी बॉडी में फैल गया तो यह है वो जहरी ले पाओ दे टिम्पी टिम्पी के पत्ते हैं, जिसके वेसे बुशन के शरीर में वो ऐलेजिक रियाक्शन हुआ और प्रेहर उसकी मात। कि अपरवेश अपरवेश सर, उस आदम को चीता को डूढने का एक तरीका मिलके है, रिसर्च से पता चला है कि फॉर्स्ट ओपिसर जंगलों में जानवरों का बहेवियर और उन्हें ट्राक करने के लिए रेडियो कॉलर का इस्तमाल करते हैं रेडियो कॉलर्स कि फ्लिपिंग महीने से ये कॉलर्ड अनिमल्स जंगलों से अजीब तरीके से गाइब होते जा रहे हैं और अभी हामें सिर्फ उनके रेडियो कॉलर्स जंगलों में मिल गया हैं अब क्योंकि ये रेडियो कॉलर्स इन जानवरों से अलग हो चुके हैं हम उन्हें ट्रैग भी नहीं कर पा रहें अब हो सटा है कि वो आदम को चीटाउनी में से खो अब सर इसी अजीब मामले वो एक साथ इमिस्टिगेट कर रहे थे ओफिसर भूशन और ओफिसर कार्तिक जंगलों से जानवर गायब हो रहे और वहां पर ये वालिट डिवाइस मिल रहे हैं इसका मतलब है इसका मतलब है जंगलों में जानवरों की तसकरी चल रही है अब यह तो आप लोगों कौ मालूम है और जान का रंजान बन रहे है करुछ ऑने तफ्ट शन की मौट को इतिफाक नहीं है प्लों है अब कर्त यह हथिए नहीं सर, यहां कुछ ठीक नहीं है सर मेने सच का पता कर लिया है सर यहां इस जंगल में यह जानवर की तसकरी करने वाले काफी एक्टिवेस है और मुझे लगता है कि बुशन और कार्तिक इस केस पर इंडिस्टिकेशन कर रहे थे और शयाद उसले मारे गए पुशन की मौप का सामान सर इंडोनेशय से आया और यह मिड्लीस कंट्रीज इन तसकरियों के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट है तो हो सकता है तसकरियों की फंडिंग इनी देशों से होता हूं तो मैं इस के से तए तक जाना चाहता हूं सर ठीक है तेकी नेक बात याद रखना जल्दवाजी में खोई बीकदम खत्रा बन सकता है इसलिए जल्दवाजी नहीं पोश्यारी से काम लेना और अभी जी तर पंके तुमारे पास आ रहे हैं अपना ख्याल रखता है ठीक है ठीक है ठीक है से आपके कर ना करें थांकि यह तो नहीं बनाया जा सकता है तो फिर बना वह जल्दी बना हमें उसकी ज़ुरत पड़ीगी अलो नेशनल बायो सेंटर आप मेरी टॉक्सिकोलोजी दिपार्टमेंट में किसी से बात करवा सकते हैं सर्थ यह नहीं सारे पॉरेस्ट ओफिसर्स की रूम भी चाहिए सर्थ लेकिन अभी तो हमारे सारे ओफिसर्स दिनर के लिए मैस में गहे हैं उनकी गैर मौजूदगी में उनकी कमरों की तलाशी लेना सही नहीं रहेगा सर कहीं आप हम पॉरेस्ट ओविसर्स पर शक्तों नहीं कर रहे हैं सच कहूं तो हाँ फिलाल आपनों गहीं पर रुखिये मैं सब के कमरों के तलाशी लेखे आता हूं कर भी लेखे आता हुआ कि देखेशिट जनकी पर विलाल आपका मैं प्रूब नियुप नियुदू मेर कैंड अवेड इंडोनेश्य अबल मेर्ड इन इंडोनेश्य खिलो थे जो्ड फिंगयों कि आपक्या हम ऑफिसर्स को जीर इंडोनेश्य आपका श्रूब हो और हम जाता हूं गाराँ हो जोला हम करता हूं वैसे यह ओफिसर्स कित्यवी तक सोजाते हैं? सर, यही कोई साड़े जस ग्यारा होजी? साड़े जस ग्यारा होजी. साड़े जस ग्यारा होजी. सब गुनाइट. टेयारा होजी जस गयारा? यही वही जब शोरो आफिसर्स. क्वाली में चुकित हैं? साथन जस ग्यारा में शपिस प्रोफिस. क्यारी ओर यब ओिस, खरीक।... झाल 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 यह अचाना काईब कहा हुगा? रहा, तम ठीक हो? मैंने आपको पहिचाना नहीं देखे, मैं अपने आपको बचाना नहीं के चकर मैंने आप पर हमला कर दिया, I'm very sorry, very sorry, sir. अब जीद, मुझे लगता यही वो आदमी है, जो शिकारियों को जानवरों की इंफरमिशन देता है, और तो और, ऑफिसर कार्तिक और भोशन की मौत के पीछे इस ही कहाता है, क्यो? नहीं, बिलकुल नहीं, अच्छा, ठीक है, और, इसके बारे में क्या कहना है, ये बियर कैन, इंडोनेशन बियर कैन, उसी देश का, जहां से वो जहरीला पाउधा, टिम्पी टिम्पी लाया गया था, जिसकी वज़े से ऑफिसर भोशन की मौत हुई, बियर कैन, दिखे है, इसके बारे में मुझे खुझ भी नहीं पता, एक मिनिट, एक मिनिट, क्या आप लोग मुझे, इस केस में फसाने के कोशिश कर रहे हैं, क्या, ये बियर कैन, हमें तुम्हारे कमरे में, डस्पीन में मिला, सम्यें, पट, आपने मेरे रूम की तलाश ली, वो भी मेरे गैर म और जुद्गी में, वो हलो, तुम्हारे सवाल का जवाब दो, यही तुम्हारे ठीक होगा, देखें सर, प्लीस, मैंने पिछले एक तीर मेने से शराब को हाथ तक नहीं लगा, और आप लोग में, अच्छा, तो ये बियर तुम्हारे कमरे में कौन पे रहा था, कोई बार क में, अच्छा, देखें, क्या है ना, मेरा भाई मेरे साथ रहता है, तो हो सकता है कि उसकी ये क्यान हो, लेकिन सर, इसे कुछ भी थाबित नहीं होता है, कौन है तुम्हारा भाई, और इस वर का है वो? क्या हुआ, क्या हुआ? ये, ये लोग यहाँ? ने, कुछ नहीं, वस थोड़ी सी मदद चिये दे दिमारे. मैं, मैं क्या मदद कर सकता हूँ आप लोगों की? कर सकतो, एक बड़े, ये, ये इस पाउच में से जरा इन पत्तों को भाहर निकालो, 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 ये हाट दालो और इन पत्तों को भाहर निकालो, निकालो, ये हाट दालो और इन पत्तों को भाहर निकालो, निकालो, ये हाट दालो और इन पत्तों को भाहर पकड़ के लाना पड़ेगा, हैंना? अब्राव, यह वो पत्ते नहीं जो तुम समझ रहा है? हाँ, हमें सब पता हैं, ढिम्पी-ढिम्पी के पत्तों के बारे में भी और जंगल में चल्ली तसकरी के बारे में भी तुम यह बताओ, तुम यह बताओ, तुम इसमें कैसे जुड़े हो? अब जल्दी बताओ, ने तो असली वाले पत्ते लियाओंगा मैं नहीं, नहीं, सर, हरे, सर, प्लीज पत्ते मत लेगें, सर, मैं बतादाओना सर सर, एक्चुली मैं वो कॉलिज के एक्जाम में फेल हो गया था तो अब क्या प्लान है तुम्हारा फ्युचर का? हाँ? प्यार में सोच रहा हूँ के मैं दो-तीन मैने का ब्रेक ले लेता हूँ अबने भाई की बास जाता हूँ, ही इस अफॉलिस्ट ओफिसर फिर मैं वही जाके कुछ रिसाइट करूँगा कि मुझे लाइफ में आगे करना क्या है फिर तुझे ये तो मालू होगा कि तु कितने पैसे कमा सकता वाँ से जान ते रहा भाई फॉलिस्ट ओफिसर है मतलब मेरे बास एक अच्छा ओफर है अगर तु इंट्रस्टेट हो तो ओफर? कैसा ओफर? जानवर मढ़ने के बाद उनकी कीमत और भी बढ़ जाती है उनका पंजा, उनकी खाल, उनके दान्त तु समझ तो रहे ना? बाग, हिरन, हाथी तुम कहना क्या चाह रहे हो? देख, तुझे बस हमें इन्फोर्मेशन देनी है और पैसे कमाने है बागी हम संभाल लेंगे इसे गूड डील, गोफरे मेरे दोस्तों की बातों में आगे मैं आपसे बड़ी कर दी कि उनकी बातों में आने ही नहीं थे ता जवाहर भाईया की वज़े से मुझे सारे फॉरेस्त अगूसर्स जानते थे और इसी बात का फाइता हुठा गे मैं आसानी से कंट्रोल लूम और वहार लगे श्कृम के स्णाफशॉट में चोरी चुपचा निकलता था और भोईचने जोलब भराव साहरों का था सार और उसी स्नाफशॉटस की वज़े से थात्सकृज की तिसटाइस चन्द पैसों के लिए बेचारे बेजुमान जनवरों की बली चड़ा दी तुमने कुछ पैसों के लिए तुमने फॉरेस्ट ऑफिसर भुषन को इतनी दर्थनाक मात दी नहीं सर, सर मैंने जान बुझ के भुषन भायों को नहीं मारा सर एक्चली भुषन भायों कातिक भायों को इस तसकर के बारे में मालूम पढ़ गया था और उन तसकरों नहीं मुझे वो डिंपी डिंपी बादों के पते भुषन भायों के जोतों में डाने के लिए का है मुझे सच में नी बता था सर कि इंपी डिंपी बादों के पते इतने काता नाग हैं सर मुझे तब नहीं मालूम था कि भुशन था कि इतनी दर्दनाग मौत होगी उन्होंने तो मुझे बुला था कि उनको बस मामुली सा दर्द होगा सर कि अधा वं तषकरों से तुम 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 मिले यहां मुझे ने सामने? जी शर जंगल में खास जग्यपे हम लोग मिलते हैं सर और होहें भी हम सारी इंफरमीशन एक्षेंच करते हैं इंफरमीशन के बदले सर वोग मुझे ठे सारा पैसा और विदेशी बियर भी देते हैं, सर. हाँ, हमने देखिए तुम्हारी विलाइटी बियर. अच्छा, अब उन तसकरों से दुबारा कब मिलने वाले होतों. कल सवेरे, सर्थ. अब कल तुम अकेले नी जाओगे. हम भी जाएंगे तुम्हारे साथ. लेकिन यह बात उनको पता नी चलने चाहिए. नहीं, सर्थ. इस बार तुम पर विश्वास कर सकते हैं, ना? जी, सर्थ. कर में जाएंगे में जाएंगे छी फे रा जाएंगे हो. कि अब आप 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 अप कि अप कि अप कि कि अप्फिसर कार्टिक की मुट आप से गया वक्ति हो गई थी और इस बात का आपकी तरह हमें भी बहुत दुख है कि समर तुम मुझे तुम पहले समझ लेना चाहिए था समर ने हमारी बहुत मदद की जानवरों की चोरी करने में और उगका शिकार करते में कि क्या बात है विक्की बहुत बढ़िया थैंक्स बिल्कुल सही जगे पर लाया येसे बहुत देर कर दिया ओफिसर बैचानने में और दिमाग लगाने में कर दो जब क्या हो बिल्कुल ठीक नहीं है वो बिल्कुल ठीक नहीं है जिन जहरीले पत्तों ने पॉर्मस ओफिचर भूशन की जान ली थी तब वही जहरीले पत्ते इसकी भी जान लेंगे है मुझे तो लगारा कि CID ओफिसर बड़े चलाख होते हैं लेकि तुम तुम तो बड़े बेवकूफ निकले याद तुम यही सोच रहना कि तुम्हारे तोस्त कारति को किस ने मारा उसे एक आदमखोर चीता ने मारा और जानते हैं वो आदमखोर चीता था कुन? मैं पा मैं विल्ला, प्रोग जा इतने टामसे शिकाल कर देव तुम्हे पता होना चाहिए जान्र चान्र चब खायल हो जाता है तो आर भी खतरनाक हो जाता है बहुत लोगों पर तुम ने ये टिंपी-दिंपी पाउदा इस्तिमाल किया है ना आधिए! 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 अधिए! आधिए! तो फिकर मत करोते हैं! डाक्टर सालूंके ने ऐन जायरी वले पत्तों का अंटिड़ए लही डोड़ी है! आधिए! मुझे दूख की इस बात कह है? कि काश कार्तिक ने मुझे पहले फोन किया होता है कि कि अ सत्ते हैं उसक